Hello everyone, welcome to our YouTube channel basic medical practice. आज इस वीडियो में हम देखेंगे MLC और नॉन MLC cases दोनों में क्या डिफरेंस होता है। आपने अक्सर Hospital में सुना होगा कि इस पेशेंट का MLC होना है, तो इस वीडियो में हम देखते हैं एक्चुअल में MLC और नॉन MLC cases क्या होते हैं। फर्स्ट है हमारा MLC, मतलब medico legal cases. जब भी हमारे पास इस तरह का केस आता है जिसमें पेशेंट को दूसरे के द्वारा चोट पहुंचाई गई हो, हानि पहुंचाई गई हो, उस तरह के केसेस क्या रहेंगे, मेडिको लीगल केस के अंतर्गत आएंगे। तो इसमें फॉर एग्जांपल एक्सीडेंट, या किसी कोई पेशेंट हमारे पास लड़ाई झगड़ा करके आया हो, या किसी ने पॉइजनिंग ली हो, इस तरह के केसेस क्या होता है, medico legal cases होते हैं। उसमें क्या होता है, जब भी पेशेंट Hospital में आता है तो जो भी वहाँ का सीएमओ रहता है वो क्या करते हैं, पेशेंट की जो भी इंफॉर्मेशन रहेगी उसको हिस्ट्री लेने के बाद जो भी वहाँ का नज़दीकी थाना रहेगा वहाँ पे इन्फॉर्म करेंगे। वहाँ से एक पुलिस ऑफिसर आएंगे, वो क्या करेंगे, जो भी पेशेंट है उस घटना के बारे में पूरी जानकारी लेंगे, उसके बाद उसकी FIR दर्ज करेंगे और वो कोर्ट में पहुंचाएंगे। इस तरह एक ये पूरा procedure होता है जो हमें इन्फॉर्म करना रहता है। यदि Hospital में इस तरह के केसेस आ रहे हैं तो हमें उसको फर्स्ट जो भी नज़दीकी थाना है उसमें हमें इन्फॉर्म करना रहेगा। देन सेकेंड आते हैं नॉन MLC cases. इसमें क्या रहता है, जब कोई पेशेंट एडमिट होता है हमारे पास तो वो किसी डिसीज़ से आ रहा है, जैसे उसको हार्ट अटैक प्रॉब्लम है, हार्ट की डिसीज़ है, या कोई लीवर डिसीज़ है, या फीवर आ रहा है, इस तरह की बीमारी से जो भी पेशेंट आते हैं वो आते हैं हमारे पास नॉन MLC cases में। उनका इस तरह हमें FIR या नहीं करनी पड़ती है। तो दोनों में डिफरेंस यही है कि जो MLC cases रहते हैं उसमें हमें पुलिस को इन्फॉर्म करना पड़ता है, पुलिस आती है, उसके बाद में वो वेरिफिकेशन करती है और जो भी FIR करना है वो करती है। और नॉन MLC cases में हमें रजिस्टर्ड FIR नहीं करना पड़ता है। I hope video आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इससे रिगार्डिंग कुछ कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कर सकते हैं और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। Thank you.